हेलो दोस्तों, आज हम जिस movie की बात करेंगे 30 जून को Netflix पर रिलीज़ हो चुकी है। इस movie का नाम America है। ये एक एनिमेटेड movie है जो America की क्रांति को काल्पनिक रूप से दर्शाती है। आइए movie स्टार्ट करते हैं। movie शुरू होते ही हम देखते हैं कुछ अमेरिकी क्रांतिकारियों को ब्रिटिश सेना मार रही होती है। ये क्रांतिकारी abraham Lincoln के साथी होते हैं और ब्रिटिश सेना किंग जेम्स की होती है। किंग जेम्स के साथ एक अमेरिकी गद्दार भी मिला होता है, जिसका नाम बेनेडिक्ट आर्नोल्ड होता है। वह सभी क्रांतिकारियों को मार देता है और उस पूरी हवेली को भी बम से उड़ा देता है। फिर abraham Lincoln को दिखाया जाता है। वह अपने दोस्त जॉर्ज वॉशिंगटन के साथ एक क्लब में जाता है। वहाँ पर बेनेडिक्ट आता है और उसको सब कुछ बता देता है कि वो एक देशद्रोही बन चुका है। उसने ब्रिटिश सरकार से हाथ मिला लिया है ताकत और देश को पाने के लिए और वह बताता है उसने सभी क्रांतिकारियों को मार दिया है। और तभी बेनेडिक्ट एक नर भेड़िए में बदलकर abraham Lincoln को भी मार देता है और वहाँ से भाग जाता है। मरते वक्त लिंकन अपने दोस्त जॉर्ज को बताता है कि बेनेडिक्ट ने उसकी पूरी क्रांतिकारी टीम को मार दिया है। ये क्रांति ब्रिटिश सेना से आज़ादी की थी और वह इस देश का नाम America रखना चाहता है। फिर जॉर्ज को मार्था नाम की एक लड़की मिलती है, जिससे वह शादी कर लेता है। मार्था जॉर्ज को abraham Lincoln की मौत का बदला और देश की आज़ादी के लिए बोलती है, मगर वह अकेला तो जीत नहीं सकता था, क्योंकि बेनेडिक्ट एक नर भेड़िया होता है और पूरी ब्रिटिश आर्मी भी उसके साथ होती है। जॉर्ज एक टीम बनाने के लिए निकल पड़ता है। सबसे पहले वह एक महान शूटर के पास जाता है, जिसका नाम सैम होता है और वह सैम को सब कुछ बता देता है और सैम मान जाता है जॉर्ज का साथ देने के लिए। फिर वे एक महान हॉर्स राइडर के पास जाते हैं, वह भी मान जाता है उनका साथ देने के लिए। उस हॉर्स राइडर का नाम पॉल होता है। फिर वे एक महिला वैज्ञानिक के पास जाते हैं और उसे भी सब कुछ बता देते हैं और उस महिला वैज्ञानिक का नाम थॉमस एडिसन होता है और वह भी उनके साथ जुड़ जाती है। फिर वे एक रेड इंडियन के पास जाते हैं, जिसका नाम गैरोनिमो होता है। अब जॉर्ज के पास पूरी एक टीम हो चुकी है। वह सारे मिलकर एक क्लब में जाते हैं बेनेडिक्ट को पकड़ने के लिए। ब्रिटिश आर्मी और जॉर्ज की टीम में दोनों में लड़ाई शुरू हो जाती है। तब बेनेडिक्ट एक नर भेड़िया बन जाता है और गैरोनिमो के हाथ पर काट लेता है। गैरोनिमो भी भेड़िया बनने लगता है। तभी वह अपना हाथ काट लेता है। तब तक बेनेडिक्ट वहाँ से भाग जाता है। तब वह सारे एक प्लान बनाते हैं नर भेड़िए को मारने के लिए। वह सारे मिलकर ब्लैक स्मिथ के पास जाते हैं, जो हथियार बनाता है। वह ब्लैक स्मिथ से बोलते हैं कि उनको एक चांदी की गोली बनवानी है। ब्लैक स्मिथ उन्हें बोलता है, चांदी की गोली वह तभी बना के देगा तब वह एक हज़ार किलो चांदी उसे ला के देंगे, तभी वह गोली बना के देगा। तभी वह सारे एक हज़ार किलो चांदी चुराने के लिए ब्रिटिशों के एक शिप पे वह सारे चढ़ जाते हैं। जब वो शिप के अंदर पहुँच जाते हैं तो वहाँ पे देखते हैं सभी आम लोगों को वहाँ पे ब्रिटिश ब्रिटिश बनाया जा रहा है।
और वह ब्रिटिशों का पूरा प्लान समझ जाते हैं। सबको ब्रिटिश ही बना देंगे ताकि कोई भी क्रांतिकारी पैदा ना हो सके। उन सबको एक हज़ार किलो चांदी मिल जाती है और वह चांदी लेके निकल जाते हैं। तभी एक हादसे में पूरा जहाज़ डूब जाता है। सारी चांदी ब्लैक स्मिथ को दे देते हैं और बोलते हैं उन्हें एक चांदी की गोली बनवानी है। फिर वह अपने अपने घर चले जाते हैं। रात में जॉर्ज के घर पे बेनेडिक्ट आता है और मार्था को किडनैप करके ले जाता है। जॉर्ज और उसकी टीम बेनेडिक्ट को पकड़ने निकल जाती है। जॉर्ज को एक महल के बारे में पता चलता है, वहाँ पे वह लोग सारे जाते हैं। जैसे ही वह महल के अंदर जाते हैं, उन लोगों को पता चल जाता है ये ब्रिटिशों की एक चाल है उनको फंसाने के लिए। तभी पॉल और उसका घोड़ा वहाँ से बम लेके निकल जाते हैं ताकि बाकी सारे बच सकें। वह घोड़ा रास्ते में ही पॉल को गिरा देता है और उस बम का शिकार वह घोड़ा हो जाता है। पॉल अपने घोड़े को हॉस्पिटल ले जाता है। वह अपने घोड़े से इतना प्यार करता था कि डॉक्टर को बोलता है, उसके घोड़े को उसी की बॉडी में जोड़ दो। तभी जॉर्ज को लिंकन की एक बात याद आती है। वह सभी लोगों को क्रांति के बारे में बताता है और सबको एक कर लेता है। movie के फाइनल में हम देखते हैं, जॉर्ज सभी लोगों को इकट्ठा कर लेता है। क्रांतिकारी वर्सेस ब्रिटिश आर्मी वॉर हमें दिखाई देता है। उस वॉर में जॉर्ज अपनी बीवी को बचा लेता है और बेनेडिक्ट जो पूरी तरह से नर भेड़िया बन चुका होता है, वह उन सबसे लड़ता है। ब्लैक स्मिथ अपने हथौड़े से चांदी की गोली पर वार करता है और वह गोली सीधे नर भेड़िए के सर पे जाके लग जाती है, जिससे वह मर जाता है। बाद में थॉमस बियर की बारिश करवा के सभी लोगों को नॉर्मल कर देता है और जॉर्ज और उसकी टीम ये जंग जीत जाते हैं। इस तरह से लिंकन का सपना और जॉर्ज का बदला पूरे हो जाते हैं। वहीं पे जॉर्ज उस देश का नाम America रख देता है। इस तरह से उस देश का नाम America पड़ जाता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बराबर में घंटे वाले बटन को दबा दें ताकि आने वाली वीडियो आपको पता चल जाए। Thank you for watching this video.